Hello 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 students, आज हम परफॉर्म करेंगे RBSE text book numerical seven and eight। तो numerical नंबर सेवन देखिए। विद्युत आवेश विद्युत आवेश Q को दो भागों Q1 व Q2 में विभक्त करके परस्पर R दूरी पर रखा गया है। दोनों के मध्य प्रतिकर्षण का बल अधिकतम होने की शर्त क्या होगी? An electric charge Q is divided into two part Q1 and Q2, which then are kept at a distance r apart. What will be the condition for an force between them to be maximum? Okay, तो यहाँ से हम देखते हैं कि क्वेश्चन कह रहा है कि एक चार्ज था Q, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया Q1 और Q2, और उन्हें r distance apart रख दिया, मतलब उनके बीच की डिस्टेंस r कर दी। ठीक है, अब Q1 और Q2 के बीच में जो फोर्स लग रहा है उसके मैक्सिमम होने की क्या कंडीशन है कि वो मैक्सिमम कब होगा? क्लियर होगी बात? तो क्वेश्चन क्लियर हुआ क्या कह रहा है? ओके, तो ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम इक्वेशन बनाते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में कह रहा है कि Q को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया, तो Q equal to कितना हो जाएगा? Q1 plus Q2। ये क्लियर हुआ आपको? ओके, अब ये कह रहा है कि Q1 और Q2 के बीच की डिस्टेंस हमने R कर दी, तो Q1 और Q2 के बीच की डिस्टेंस अगर हमने R कर दी तो उनके बीच में फोर्स कितना लगेगा? K Q1 Q2 upon R square. Okay, K Q1 Q2 upon R square. तो यहाँ पर मैं ये जो Q2 आपको दिख रहा है इसकी वैल्यू मैं इस इक्वेशन से निकालूंगा। कैसे निकालूंगा? Q2 की वैल्यू फाइंड कीजिए, Q minus Q one, Q one को इधर आप ट्रांसफर कर लीजिए। ठीक है, Q2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Q minus Q one. ये Q minus Q one मैं यहाँ रख दूंगा। ओके, अब ये क्वेश्चन में कह रहा है मैक्सिमम रिपल्सिव फोर्स कैसे लगेगा। ओके, अब हम बात करते हैं तीसरी पॉइंट पर, जो क्वेश्चन कह रहा है कि दोनों के बीच में जो रिपल्सिव फोर्स लग रहा है वो मैक्सिमम है, उसकी कंडीशन क्या होगी। अब जब भी हमें कभी numerical कहे मैक्सिमम या हमें numerical कहे मिनिमम, तो हमें क्या बातें याद रखनी है। अगर 100 नंबर का कोई एग्ज़ाम है, 100 मार्क्स का कोई एग्ज़ाम है, और मैं कह रहा हूं किसी स्टूडेंट के मैक्सिमम मार्क्स आए हैं, तो उसके कितने नंबर आए हैं बताइए। तो आप कहेंगे सर उसके 100 मार्क्स आए हैं, क्योंकि 100 मार्क्स का एग्जाम है और मैक्सिमम 100 ही आ सकते हैं। तो आपको ये पहले से ही पता था, जैसे ही मैंने मैक्सिमम बोला तो आपको पता है 100। अगर किसी के 80 मार्क्स आए हैं तो मैं कह सकता हूँ उसके मैक्सिमम है, नहीं, 100 आएंगे तभी कहूँगा। इसका मतलब 100 is the constant value. इसका मतलब अगर फोर्स मैक्सिमम है, इसका मतलब किसी भी क्वांटिटी के लिए उसका मैक्सिमम वैल्यू कांस्टेंट होती है।
इसका मतलब अगर रिपल्सिव फोर्स मैक्सिमम कह रहा है, हिंदी में अगर बात करें प्रतिकर्षण बल अधिकतम कह रहा है, तो अधिकतम या न्यूनतम एक नियत राशि होती है। मैक्सिमम और मिनिमम एक कांस्टेंट क्वांटिटी होती है। और हमेशा याद रखना, जब भी फिजिक्स में कभी भी कांस्टेंट क्वांटिटी आती है, ये आ गया कांस्टेंट, तो इसका डिफरेंशिएशन चाहे आप x के रेस्पेक्ट में करो, चाहे टाइम के रेस्पेक्ट में करो, चाहे किसी के भी रेस्पेक्ट में करो, हमेशा ज़ीरो आता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है फोर्स मैक्सिमम है, कह रहा है, इसका मतलब फोर्स कौन है? फोर्स कांस्टेंट भी है, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हमेशा कितना आता है? ज़ीरो आता है। ये बात आपको क्लियर हो गई। तो फोर्स का डिफरेंशिएशन भी कितना आएगा? ज़ीरो आएगा। तो ये क्वेश्चन सबको क्लियर हुई क्या? ओके। अब हम बात करते हैं, यहाँ पर एफ की वैल्यू पुट करते हैं। तो एफ की वैल्यू क्या है? K Q one Q minus Q one upon R square. ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे, ये आ जाएगी। ओके, ये वैल्यू, ये इक्वेशन आ जाएगी। अब यहाँ पर हम यहाँ पर K Q one upon R square को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब ये वाला ब्रैकेट हम ओपन करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप देखिए, के क्यू वन, ये देखिए एक बार पीछे वाला स्टेप फिर देखिए, यहाँ पर K Q one upon R square की क्यू से मल्टीप्लाई करनी है हमें और क्यू वन से मल्टीप्लाई करनी है। तो ये बन जाएगा K Q one Q upon R square और ये बन जाएगा K Q one square upon R square. और हमें डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में करना है? With respect to Q one. ये बात याद रखना, जिसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होता है उसके अलावा सारी क्वांटिटी कांस्टेंट होती है। तो यहाँ पर ये देखिए, अच्छी तरह देखिए, एक बार डिफरेंशिएशन याद दिलाता हूँ आपको। यहाँ पर Q1 क्या है? ये वेरिएबल है, क्योंकि इसके रेस्पेक्ट में ही डिफरेंशिएशन हो रहा है, Q, Q1 के रेस्पेक्ट में। Q यहाँ पर क्या है? कांस्टेंट। आर स्क्वायर यहाँ पर क्या है? कांस्टेंट। और K यहाँ पर क्या है? कांस्टेंट। अगर ये डिफरेंशिएशन आर स्क्वायर के रेस्पेक्ट में होता तो आर स्क्वायर के अलावा सारी चीज़ें कांस्टेंट होती। अब आप कहोगे सर एक बात बताओ कि आपने Q के, Q1 के रेस्पेक्ट में ही क्यों डिफरेंशिएशन किया है? तो यहाँ पर हमें वैल्यू किसकी फाइंड करनी है? चार्ज की, इसलिए मैंने चार्ज के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया है। चाहे आप Q1 के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करो या चाहे आप Q के रेस्पेक्ट में, Q1 और Q में से किसी के रेस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, लेकिन R के रेस्पेक्ट में आपको नहीं करना, क्योंकि हमें कह रहा है कि मैक्सिमम रिपल्सिव फोर्स कब होगा, मतलब जब दोनों पे चार्ज की वैल्यू कितनी होगी, तो चार्ज पूछा है, इसलिए हमने चार्ज के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया है। क्लियर हो गया आपको कि चार्ज के रेस्पेक्ट में हमने डिफरेंशिएशन क्यों किया है, और उसमें Q1 और Q के बीच में, मतलब Q1 के रेस्पेक्ट में भी डिफरेंशिएशन कर सकते हैं और Q के रेस्पेक्ट में भी डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। हमने Q1 के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया है। अब क्या होता है देखिए, अगर आपको मैं सिखाऊं तो अगर मैं इस टर्म का डिफरेंशिएशन करूं केवल, तो यहाँ पर आ जाएगा K Q one Q by R square. अब बताइए कांस्टेंट क्या है? कांस्टेंट है के, कांस्टेंट है आर स्क्वायर, कांस्टेंट है क्यू। तो कांस्टेंट बाहर आ जाता है, तो यहाँ से बाहर आ जाएगा के क्यू बाय आर स्क्वायर, और डिफरेंशिएशन केवल किसका होगा, अंदर क्या बच जाएगा, केवल क्यू वन। तो ये बन जाएगा D Q one by D Q one. तो क्यू वन का क्यू वन के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कितना होता है, वन। तो यहाँ पर कितना रह जाएगा हमारे पास, K Q by R square. तो ये टर्म आपको समझ में आई, इसके बाद ये कैसे आई, ओके। अब ये वाली समझ लेते हैं। अब देखिए, अब मैं डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ डी बाय, देखो बहुत सारे बच्चे जो मैथमेटिक्स में हैं उनको डिफरेंशिएशन ऑलरेडी आता है, ये जो बायो वालों के लिए मैं करवा रहा हूँ क्योंकि हम भूल जाते हैं इलेवेंथ का, अभी वैसे ही लॉकडाउन है, ट्वेल्थ का याद नहीं है, इलेवेंथ की तो बहुत बड़ी दूर की बात है। तो अब देखिए K Q one square upon R square का मैं डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ with respect to Q one. Constant कौन है, के कांस्टेंट है, आर स्क्वायर कांस्टेंट है। तो देखिए के आ जाएगा बाहर, कांस्टेंट हमेशा डिफरेंशिएशन से बाहर जाता है, के अपॉन आर स्क्वायर बाहर, अंदर आ जाएगा D by D Q one, केवल क्या रह जाएगा, यहाँ रह जाएगा क्यू वन स्क्वायर। ये क्लियर हुआ आपको, K upon R square constant है, बाहर आ जाएगा क्यू वन स्क्वायर। अब आपको डिफरेंशिएशन करना आता होगा। डिफरेंशिएशन का रूल क्या होता है, पावर आगे आ जाती है और पावर में से एक माइनस हो जाता है। तो मुझे क्यू वन स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करना है, तो पावर कितनी है, टू आगे आ गया, पावर में से एक माइनस, तो टू में से एक माइनस करो वन, तो ये आ जाएगा टू क्यू वन। तो ये आपको क्लियर हुआ टू के क्यू वन अपॉन में आर स्क्वायर. ये देखिए two K Q one upon R square. तो ये स्टेप यहाँ से हमारे पास आ गया है। तो इतना क्लियर हुआ आपको, ओके। तो इस टर्म को मैं इक्वल के उधर ट्रांसफ़र करता हूँ, तो यहाँ से देखिए हमारे पास आ गई है टर्म, हमारे पास इक्वेशन आ गई है K Q upon R square equal to two K Q one by R square. तो यहाँ से देखिए के से के कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, हमारे पास रह गया है Q equal to Q Q one. तो क्यू वन की वैल्यू कितनी आ गई है, क्यू बाय टू। अगर क्यू वन हमारे पास क्यू बाय टू आ गया तो हमारे पास क्यू टू कितना आएगा, तो यहाँ से देखिए वैल्यू पुट कीजिए, यहाँ से Q1 या Q2 की किसी की जगह Q by two रख लिए, रख लीजिए, Q2 और Q1 अपने आप Q by two आ जाएगा। ठीक है, हमारे पास किसकी वैल्यू आई है, हमारे पास Q1 की वैल्यू Q by two आई है। तो इस Q1 की जगह आप रखिए Q by two, Q two की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, Q by two. इसका मतलब Q1 और Q2 जब Q by two Q by two होंगे तब उनके बीच में जो फोर्स लगेगा वो मैक्सिमम होगा। तो अच्छा क्वेश्चन था ये, सबको समझ में आया। जब भी कहें हमें फोर्स की मैक्सिमम है उसका differentiation with respect to With respect to charge या with with respect to anything zero होता है। कभी भी कोई कहे मैक्सिमम है, मैक्सिमम है तो कांस्टेंट है और उसका डिफरेंशिएशन होगा ज़ीरो। इस कंसेप्ट पे हमने ये numerical परफॉर्म किया। नेक्स्ट numerical देखिए, three charges plus two Q minus Q and minus Q are placed at the vertices A, B and C respectively of a equilateral triangle ABC of side A. Find the magnitude of dipole moment of this system. A भुजा वाले समबाहु त्रिभुज ABC के शीर्षों पर तीन आवेशों plus two Q, minus Q तथा माइनस क्यू को क्रमशः ए, बी एवं सी पर चित्र के अनुसार रखा है। इस निकाय के द्विध्रुव आघूर्ण का परिमाण ज्ञात कीजिए। द्विध्रुव आघूर्ण, ओके। तो हमें इस सिस्टम का डाइपोल मोमेंट निकालना है। क्या निकालना है? डाइपोल मोमेंट, ओके। तो मैंने यहाँ पर अलग से इसको ड्रॉ कर रखा है। देखिए प्लस टू क्यू है, माइनस क्यू है, माइनस क्यू है। तो डाइपोल मोमेंट कब बनता है? जब एक तरफ, पहले डाइपोल मोमेंट के लिए आपको डाइपोल तो चाहिए। डाइपोल क्या होता है? विद्युत द्विध्रुव क्या होता है? Plus Q minus Q. तो हम क्या करते हैं, यहाँ से हमारे दो डाइपोल बन जाएंगे, हमारे दो द्विध्रुव बन जाएंगे। हमें क्या करना है, इस plus two Q, plus two Q को दो पार्ट में तोड़ना है। कैसे? मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, प्लस टू क्यू को प्लस क्यू और प्लस क्यू, हाँ लिख सकते हैं भाई, ओके। तो जैसे ही मैं ऐसे लिखूंगा तो यहाँ पर देखिए दो डाइपोल बन जाएंगे, एक तो माइनस क्यू प्लस क्यू, ये देखो एक बन गया डाइपोल, एक द्विध्रुव बन गया, और एक माइनस क्यू प्लस क्यू, दो डाइपोल यहाँ पर मेरे बन गए। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, अब जैसे ही दो डाइपोल बन गए, आपको पता है माइनस क्यू से, तो देखिए दो प्लस क्यू प्लस क्यू दो डाइपोल बन गए, minus Q plus Q minus Q plus Q. अब आपको पता है माइनस क्यू से प्लस क्यू होता है डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन, तो यहां से एक डाइपोल मोमेंट ये देखो बना माइनस क्यू से plus Q P one vector, यहां से एक डाइपोल मोमेंट बना माइनस क्यू से plus Q P two vector, ये क्लियर हो आपको। तो एक डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन उसको मैं लूंगा पी वन वेक्टर, वो हो जाएगा यहां से यहां तक, और एक डाइपोल मोमेंट हो जाएगा यहां से यहां तक, क्योंकि डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन कहां से कहां होती है, द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा कहां से कहां होती है, माइनस क्यू से प्लस क्यू। तो एक डाइपोल अगर पी वन की डायरेक्शन यहाँ है और पी टू की डायरेक्शन यहाँ है, तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट कहाँ से आएगा हमारे पास, यहाँ से बीच में से निकलेगा। ये parallelogram law of vector addition से हमने कर रहे हैं, सब सदिशों के योग की समांतर समांतर चतुर्भुज की विधि है ये, ठीक है।
ओके, तो P1 और P2 के का रिजल्टेंट कहाँ से निकलेगा? दोनों के बीच से। तो इतनी बात सबको क्लियर हुई? ओके, तो अब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो देखिए P1 और P2 के बीच में P1 और P2 का रिजल्टेंट कौन है? P1 और P2 का परिणामी कौन है? P है। तो इन दोनों के बीच में एंगल देख लो। क्वेश्चन में कह रहा है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, समबाहु त्रिभुज है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के सारे एंगल कितने होते हैं? 60 डिग्री। तो ये एंगल भी 60 डिग्री होगा, ये 60, तो ये वाला भी अपोजिट एंगल भी कितना हो जाएगा? 60। क्लियर हुआ? तो ये भी 60 हो जाएगा। तो P1 और P2 के बीच में जो एंगल आएगा वो हो जाएगा 60। और रिजल्टेंट का फॉर्मूला हमें पता ही है, R इक्वल्स टू क्या होता है? Root under root A square plus B square plus two A B cos theta. Okay, तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। P one square plus P two square plus two P one P two cos, और एंगल कितना है P1 और P2 के बीच में? कॉस सिक्सटी। कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है? हाफ। तो ये बन जाएगा P1 स्क्वायर। अब देखिए P1 और P2 एक दूसरे के इक्वल हैं। ये क्यों इक्वल हैं? तो डायग्राम से देखना पड़ेगा। डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है? Charge into distance between both charge. तो प्लस क्यू माइनस क्यू में चार्ज का मैग्नीट्यूड कितना? क्यू, और प्लस क्यू माइनस क्यू के बीच की डिस्टेंस कितनी? ए। तो पी की वैल्यू कितनी बनी है? Q dot A. यहाँ पर देखिए plus Q minus Q magnitude कितना? क्यू चार्ज का, और दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी? ए। तो P1 और P2 दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। ये क्लियर हुआ आपको? ओके, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं P1 और P2 का मैग्नीट्यूड सेम है। तो P1 स्क्वायर और P2 की जगह भी हमने लिख दिया P1 square two P one P one and half. तो यहाँ बन गया थ्री पी वन स्क्वायर, और P1 की वैल्यू कितनी है? Charge into distance between both charge, Q dot A. तो आंसर आ गया हमारे पास, रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट आ गया हमारे पास P equals to root three Q multiply A. तो आज का लेक्चर केवल इतना ही, बाकी करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.